एक तरफ देश में स्वच्छ भारत और स्वस्थ भारत की बात की जाती है और स्मार्ट सिटी बनाने के दावे किए जाते हैं, ऐसे में अलवर शहर के हालात की अगर बात करें तो शहर में निकलना ही मुश्किल हो चला है। शहर में आवारा मवेशी इस कदर बाजारों में और गलियों में घूमते हुए नजर आते हैं, कई बार यह लोगों के लिए जानलेवा भी बन जाते हैं, लेकिन नगर परिषद अलवर इस पर कोई कार्यवाही करता नजर नहीं आ रहा। शहर में घूमते ये आवारा पशु कई बार लोगों पर हमला भी कर चुके हैं। पिछले दिनों खदाना मोहल्ले में एक गाय के आतंक ने कई लोगों को जख्मी कर दिया, जिनको ट्रोमा सेन्टर में भर्ती कराना पड़ा। यह सिर्फ एक मोहल्ले की बात नहीं है, शहर में चारों तरफ यही आलम है। सड़कों पर, बीच बाजार में ये मवेशी हमेशा नजर आते हैं, लेकिन नगर परिषद के कर्मचारी इन्हें पकड़ने में लापरवाही बरत रहे हैं, जिसका खामियाजा आमजन को भुगतना पड़ रहा है।
शहर अपितु अलवर ज़िले की बहुत बड़ी ये समस्या है जो आप देखते हैं सड़कों पर सड़कों पर चौराहों पर जगह जगह गाय और सांड ही मिलते हैं। सबसे बड़ी समस्या ये है कि ये गाय सांड आपस में जब लड़ मरते हैं तो उस दौरान ये ये नहीं देखते कि कौन इंसान जा रहा है, कौन बच्चा जा रहा है। कई जगह तो कई मौतें हो चुकी हैं इनसे ज़िले के अलवर ज़िले के अंदर। और मैं नगर परिषद आयुक्त महोदय से निवेदन करना चाहता हूं, मैं मांग करता हूं कि इनको पकड़वा कर यथास्थान गौशाला या ऐसी जगह पर भेजा जाए। और जिनकी ये गायें हैं जो खूंटे पर इनको चरने के लिए छोड़ देते हैं, मैं उनसे भी आयुक्त महोदय से निवेदन करता हूं कि उनसे उनकी उनको बताकर उनको पकड़ने के बाद पेनल्टी सहित उनको वापस की जाए और उनसे उनसे कहा जाए कि अपने खूंटे पर ही इनको चारा खिलाए।
कि शहर के अंदर आवारा पशु, सांड, गाय ये बेधड़क घूम रही हैं और इससे क्या होता है कि ये आपस में जब लड़ते हैं तो कभी स्कूल के बच्चे, कभी पुरानी लेडीज़, कभी कभी बुज़ुर्ग लोग, व्यक्ति इनकी चपेट में आ जाते हैं, जवान लोग भी इनकी चपेट में आ जाते हैं, जिससे कि कई बार बड़ी सीरियस इंजरी भी हो जाती है और कई लोग हॉस्पिटल में भी दम तोड़ देते हैं। तो हमारा प्रशासन से ये अनुरोध है कि इनको इनकी जो जगह है वहाँ पे इनको प्रॉपर तरीके से इनको वहाँ ले जाया जाए, वहाँ इनको फीड किया जाए, जहाँ इनका पूरा बंदोबस्त।
अभी भी देखा है, अभी भी खुलेआम घूम रहे हैं, कोई
हाँ, अभी भी खुलेआम घूम रहे हैं ये, और ऐसी कई घटनाएं हुई हैं जिसकी वजह करके हाँ अभी भी नहीं चेत रहे हैं ये।
अभी भी नहीं चेत रहे।
इसमें नगर परिषद को ध्यान नहीं दे रही, नहीं कोई सरकार ध्यान दे रही।
आगे से जाके अगर कुछ और भी सुविधा हो सकती है, कोई बच्चा आ जाए, कोई लड़ी लेडीज आ जाए, कोई आदमी आ जाए, कोई बुजुर्ग आ जाए, तो इसका सरकार जिम्मेवार है इसकी।
वहीं इस संबंध में नगर परिषद सभापति अशोक खन्ना से जब बात की तो उनका कहना था कि अभी अंबेडकर नगर में नया कांजी हाउस बनाया जा रहा है, वो पूरा होने के बाद ही इस समस्या का समाधान हो पाएगा। फिलहाल जो पुराना कांजी हाउस है उसमें सिर्फ चालीस ही पशुओं को रखने की व्यवस्था है।
देखो जी, हमारी टीम रेगुलर गायें पकड़ रही है और बिंजार भी पकड़ रही है। इन बिंजारों को कोई भी लेता नहीं है। और हमने गौशाला या यूं कह दो उसे कांजी हाउस के नाम से बुद्ध विहार के अंदर हमारा काम युद्ध स्तर पर चल रहा है और उम्मीद करते हैं पंद्रह बीस दिन में वो हमारा बाउंड्री तो बन गई है। अब सिर्फ हमने उसमें छाई के लिए टीन शेड लगवानी है और पीने के पानी की प्याऊ बनवानी। इनको पकड़ के हमारे कांजी हाउस है अशोका टाकीज के पास में, जिसमें चालीस से पचास जानवर हमारे रह सकते हैं।
डेली मारते हैं। हम्म, सांड से और गाय।
देखो गाय वगैरह से तो ऐसा नहीं होता, लेकिन अखबार मीडिया कहता है तो हम मना भी नहीं करते।
नहीं <clears throat> बिंजार वगैरह ने तो कईयों को मार दिया, बुजुर्ग आदमी को मारा था।
हम हम देखो मना हम मना नहीं करते हैं, ये हम खुद ही पालते हैं। इन इस हम पहले तो उनको रोटी खिलाने चले जाते हैं। जब हम रोटी खिलाने चले गए, कोई बिंजार जैसा है जो लाल कपड़े से डरता है, कोई काले कपड़े से डरता है, हमारे कपड़े वो डाल रखते हैं, वो भाग हमारे पीछे पड़ जाते हैं। हम सभी लोगों से निवेदन करते हैं, आपके मीडिया के द्वारा पूरे शहर से हाथ जोड़ के निवेदन करते हैं, अगर उन्होंने गऊ ग्रास देना है तो गौशाला में डाल कर आएँ, हमारे कांजी हाउस में डालें, कोई भी गाय उनके पीछे नहीं भागेगी।